ओम श्री गणिशाय नमहा वागर्था विवर्था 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 वि सुदेवाय स्री सुकवाच अथसिंदु सौविरपते रहू गणस्य ब्रजत एक्छु मत्यास्तते तत कुलपतिना सिविकावाह पुरुषान वेशन समय दैवेनो पसादितह सदद्यसा दुजवर उपलब्ध एसपीवायुवा संगन नांगो गोखरवद्धुरं वोधुमल वोधुमल मिति पूर्व विष्टिग्रिही तैही सहग्रिही तहा प्रसभ मतदरह उवाह सिविकाव समहान भावाह श्री सुकदेव जी कहते हैं राजन एक बार सिंधु सवबीर देश का स्वामी राजा रहू गण पालकी पर चढ़कर जा रहा था जब वह एक छुमती नदी के किनारे पहुचा तब उसकी पालकी उठाने वाले कहारों के जमादार को एक कहार की आवस्यक्ता पड़ी कहार की खोज करते समय दैव वस उसे ये ब्राम्वन देवता मिल गए इन्हें देखकर उसने सोचा यह मनुष्य हृष्ट पुष्ट जवान और गठेले अंगों वाला है इसलिए यह तो बैल या गधे के समान अच्छी तरह बोज़ा ढो सकता है यह सोच कर उसने बेगार में पकड़े हुए अन्य कहारों के साथ इन्हें भी बलात पकड़कर पालकी में जोड़ दिया महात्मा भरत जी यद्यब किसी प्रकार इस कार के योग्य नहीं थे तो भी वे बिना कुछ बोले चुपचाप पालकी को उठा ले चले हुए द्विजवर कोई जीव पैरों तले दब न जाए इस डर से आगे की एक बान प्रत्वी देख कर चलते थे इसलिए दूसरे कहारों के साथ उनकी चाल का मेर नहीं खाता था अतहा जब पालकी टेड़ी सीधी होने लगी तब यह देखकर राजा रहू गणने पालकी उठाने वालों से कहा अरे कहारों अच्छी तरह चलो पालकी को इस प्रकार उची नीची करके क्यों चलते हो तब अपने स्वामी का यह आख्षेप युक्त वचन सुनकर कहारों को डर लगा कि कहीं राजा उन्हें दंड न दे इसलिए उन्होंने राजा से इस प्रकार निवेदन किया यह महाराज यह हमारा प्रमाद नहीं है हम आपकी नियम मर्यादा के अनुसार ठीक ठीक ही पालकी ले चल रहे हैं यह एक नया कहार अभी अभी पालकी में लगाया गया है तो भी यह जल्दी जल्दी नहीं चलता हम लोग इसके साथ पालकी नहीं ले जा सकते कहारों के ये दीन वचन सुनकर राजा रहू गणने सोचा संसर्ग से उत्पन होने वाला दोस एक ब्यक्ति में होने पर भी उससे संबंध रखने वाले सभी पुरुसों में आ सकता है इसलिए यद इसका प्रतिकार न किया गया तो धीरे धीरे ये सभी कहार अपनी चाल बिगाड लेंगे ऐसा सोच कर राजा रहू गण को कुछ क्रोध हो आया यद्य भी उसने महापुरुसों का सेवन किया था तथा भी छत्त्री स्वभाव बलात उसकी बुद्धी रजोगुन से ब्याप्त हो गई और वह उन दुज़ा स्रेष्ठ से जिनका ब्रम्भतेज भस्म से ढके हुई अगनी के समान प्रकट नहीं था इस प्रकार ब्रंग से भरे वचन कहने लगा अरे भाईया बड़े दुख की बात है अवस ही तुम बहुत ठक गए हो ग्यात होता है तुम्हारे इन साथियों ने तुम्हें तनिक भी सहारा नहीं दिया इतनी दूर से तुम अकेले ही बड़ी देल से पाल की ढोते चले आ रहे हो तुम्हारा सरेर भी तो विशेश मोटा ताजा और हटा कटा नहीं है और मित्र बुढ़ापे ने अलग तुम्हें दबा रखा है इस प्रकार बहुत ताना मारने पर भी वे पहले की ही भाती चुपचाप पाल की उठाय चलते रहे उन्होंने इसका कुछ भी बुरा नहीं माना क्योंकि उनकी द्रिष्टी से तो पंचभूत इंद्रिय और अंतह करण का संगात यह अपना अंतिम शरीर अविध्या का ही कार्था वह विविध अंगों से युक्त दिखाई देने पर भी वस्तुत था ही नहीं इसलिए उसमें उनका मैं मेरे पन का मिथ्या अध्यास सर्वता निवित्त हो गया था और वे ब्रम्भरूप हो गये थे किन्तु पालकी अब भी सीधी चाल से नहीं चल रही है यह देखकर राजा रहुगन क्रोद से आग बबूला हो गया और कहने लगा अरे यह क्या क्या तू जीता ही मर गया है तू मेरा निरादर करके मेरी आग्या का उलंगन कर रहा है मालुम होता है तू सर्वदा प्रमादी है अरे जैसे दंड पान या मराज जन समुदाय को उसके अपराधों के लिए दंड देते है उसी प्रकार मैं भी अभी तेरा इलाज किये देता हूँ तब तेरे होस ठिकाने आ जाएंगे रहू गण को राजा होने का अभिमान था इसलिए वह इसी प्रकार बहुत सी अनाव सनाव बातें बोल गया वह अपने को बड़ा पंडित समझता था अतहा रज तम युक्त अभिमान के वसी भूत होकर उसने भगवान के अनन्य प्रीति पात्र भक्तवर भरत जी का तिरसकार कर डाला योगे स्वरों की विचित्र कहनी करनी का तो उसे कुछ पता ही नहीं था उसकी ऐसी कच्ची बुद्धी देखकर वे संपून प्राणियों के सुर्हिद एवं आत्मा ब्रम्भवूत ब्राम्भन देवता मुस्कराए और बिना किसी प्रकार का अभिमान किये इस प्रकार कहने लगे जड़ भरत ने कहा राजन तुमने जो कुछ कहा वह यथार्थ है उसमें कोई उलाहना नहीं है यदि भार नाम की कोई वस्तू है तो ढोने वाले के लिए है यदि कोई मार गए तो वह चलने वाले के लिए है मोटा पन भी उसी का है यह सब सरीर के लिए कहा जाता है आत्मा के लिए नहीं ग्यानी जन ऐसी बात नहीं करते इस थूलता, क्रिष्टा, आधी, ब्याधी, भूख, प्यास, भय, कलह, इच्छा, बुढ़ापा, निद्रा, प्रेम, क्रोध, अभिमान और सोक यह सब धर्म, देहाभिमान को लेकर उत्पन होने वाले जिव में रहते हैं मुझे में इनका लेस भी नहीं है रहे राजन, तुमने जो जीने मरने की बात कही सो जितने भी विकारी पदार्थ हैं उन सभी में नियमित रूप से ये दोनों बातें देखी जाती हैं क्योंकि वे सभी आधि अंत वाले हैं यह सस्वी नरेश जहां स्वामी सेवक भाव इस्थिर हो वहीं आग्या पालनादी का नियम भी लागू हो सकता है तुम राजा हो और मैं प्रजा हूँ इस प्रकार की भेद बुद्धी के लिए मुझे बेवहार के सीवा और कहीं तनिक भी आवकास नहीं दिखाई देता परमार्थ द्रिष्टी से देखा जाए तो किसे स्वामी कहें और किसे सेवक फिर भी राजन तुम्हें यदि स्वामित्यों का अभिमान है तो कहो मैं तुम्हारी क्या सेवा करूँ वेरवर मैं मत उनमत और जड़ के समान अपनी ही इस्थिती में रहता हूँ मेरा इलाज करके तुम्हें क्या हाथ लगेगा यदि मैं वास्तों में जड़ और प्रमादी ही हूँ तो भी मुझे सिक्षा देना पिसे हुए को पिसने के समान बेर्द ही होगा श्री सुक्देव जी कहते हैं परिचित मुनिवर जड़ भरत यथार्थ तत्तों का उपदेश करते हुए इतना उत्तर देकर मौन हो गए उनका देहात्म बुद्धी का हेत भूत अज्ञान नवित हो चुका था इसलिए वे परम सांत हो गए थे अतहा इतना कहकर भोग द्वारा प्रारब्धक्षय करने के लिए वे फिर पहले के ही समान उस पालकी को कंधे पर लेकर चलने लगे सिंधु सववेर नरेश रहूगन भी अपनी उत्तम स्रद्धा के कारण तत्त जिग्यासा का पूरा दिकारी था जब उसने उन दुजस्रेष्ट के अनेकों योग ग्रंथों से समर्थित और हिदय की ग्रंथी का छेदन करने वाले ये वाकि सुने तब वह ततकाल पालकी से उतर पड़ा उसका राजमद सर्वथा दूर हो गया और वह उनके चरणों में सिर रखकर अपना अपनाद छमा कराते हुए इस प्रकार कहने लगा हे देव आपने दुजों का चिन्ह यग्यों पवीत धारन कर रखा है बतलाईए इस प्रकार प्रच्छन भाव से विचरने वाले आप कौन हैं क्या आप दत्तात्रे आधि अवदोतों में से कोई हैं आप किसके पुत्र हैं आपका कहां जन्म हुआ है और यहां कैसे आपका पधारपण हुआ है यदि आप हमारा कल्यान करने पधारे हैं तो क्या आप साक्षात सत्त मूर्टी भगवान कपिल जी ही तो नहीं है मुझे इंद्र के वज्र का कोई डर नहीं है न मैं महादेव जी के तिसूल से डरता हूँ और न यमराज के दंड से मुझे अगनी सूर चंद्र वाजू और कुबेर के अस्त्र सस्त्रों का भी कोई भय नहीं है परन तुम्हें ब्राम्वन कुल के अपमान से बहुत ही डरता हूँ अताह कृपया बतलाईए इस प्रकार अपने विज्ञान और सक्ती को छिपा कर मुर्खों की भाती बिचरने वाले आप कौन हैं विश्यों से तो आप सर्वथा अनासक्त जान पड़ते हैं मुझे आप की कोई थाह नहीं मिल रही है साधो आपके योग युक्त वाक्यों की बुद्धी द्वारा आलोचना करने पर भी मेरा संदेह दूर नहीं होता मैं आत्मक ज्यानी मुनियों के परम गुरू और साक्षात स्री हरी की ज्यान सक्ती के अवतार योगेश्वर भगवान कपिल से यह पूछने के लिए जा रहा था कि इस लोक में एक मात्र सरन लेने योग के कौन है क्या आप वे कपिल मुनि ही हैं जो लोकों की दसा देखने के लिए इस प्रकार अपना रूप छिपा कर बिचर रहे हैं भला घर में आसक्त रहने वाला विवेक हीन पूरुष योगेश्वरों की गति कैसे जान सकता है मैंने युद्धाद करमों में अपने को स्रम होते देखा है इसलिए मेरा अनुमान है कि बोजह ढोने और मार्ग में चलने से आपको भी अवस ही होता होगा मुझे तो ब्युभार मार्ग भी सत ही जान पड़ता है क्योंकि मिथ्या घड़े से जल लाना आदिकार नहीं होता देहाद के धर्मों का आत्मा पर कोई प्रभाव ही नहीं होता ऐसी बात भी नहीं है चूले पर रखी हुई बटलोई जब अगनी से तपने लगती है तब उसका जल भी खोलने लगता है और फिर उस जल से चावल का भीतरी भाग भी पग जाता है इसी प्रकार अपनी उपाधी के धर्मों का अनुवर्तन करने के कारण देह इंद्रिय प्राण और मन की सनिधी से आत्मा को भी उनके धर्म स्रमाद का अनुभव होता ही है आपने जो दंडाद की ब्यर्थता बताई सो राजा तो प्रजा का सासन और पालन करने के लिए नियुक्त किया हुआ उसका दास ही है उसका उनमत्ताद को दंड देना पिसे हुए को पीषने के समान ब्यर्थ नहीं हो सकता क्योंकि अपने धर्म का आचन करना भगवान की सेवा ही है उसे करने वाला ब्यक्ति अपनी संपून पाप राशी को नश्ट कर देता है हे दिन बंदो राजत्त के अभिमान से उनमत होकर मैंने आप जैसे परम साधू की अवग्या की है अब आप ऐसी क्रिपा द्रिष्टी कीजिए जिससे इस साधू अवग्या रूप अपराज से मैं मुक्त हो जाऊं आप देहा भी मान सुन्य और विश्व बंदू स्रीहरी के अनन्य भक्त हैं इसलिए सब में समान द्रिष्टी होने से इस मानाप मान के कारण आप में कोई विकार न हो सकता तथा पी एक महापुरुष का अपमान करने के कारण मेरे जैसा पुरुष साक्षात तिसूल पाणी महादेव जी के समान प्रभाव सालि होने पर भी अपने अपराज से अवस्य थोड़े ही काल में नस्ट हो जाएगा हरी हिशरणम स्री कृष्णार पनामस्तू